बच्चों, अब तक के अध्यायों में हमने देखा कि हम माध्य के लिए विभिन्न प्रकार के विधियों का प्रयोग करते हैं। हम समांतर माध्य, माध्यिका और मोड जैसे बहुत सारे कैलकुलेशन के बारे में हमने जाना। अब हम देखेंगे कि निर्देशांक क्या है। निर्देशांक की अगर हम बात करें तो जैसे हम अभी तक माध्य की कैलकुलेशन कर रहे थे, लगभग वैसा ही एक माध्य निर्देशांक भी है। हाँ, इसके लिए हम ये कह सकते हैं कि ये आ, कुछ निश्चित आधारों पर, जैसे समय या स्थान के आधार पर माध्य को कैलकुलेट करता है। मुख्यतः देखा जाए तो स्थान और समय के आधार पर ही इसके हम कैलकुलेशन करते हैं और ये जो दो विभिन्न चरों में होने वाले परिवर्तन होते हैं, कभी ये परिवर्तन स्थान के आधार पर होते हैं तो कभी समय के आधार पर। तो इन्हीं परिवर्तनों की गणना करने के लिए, मापने के लिए, ये देखने के लिए कि किस अनुपात में परिवर्तन हुआ है, किस प्रतिशत में परिवर्तन हुआ है, ये सब कैलकुलेट करने के लिए हम निर्देशांकों का प्रयोग करते हैं। जैसे एक उदाहरण के तौर पर हम ये कह सकते हैं कि वर्ष 1980-81 में जो थोक मूल्य निर्देशांक थे वो 100 थे और वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे पंचानवे में वो बढ़कर 300 हो गए। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि जो थोक मूल्य की कीमतें हैं उनमें तीन गुना की वृद्धि हुई। तो इस तरह से हम प्रतिशत के आधार पर, अनुपातों के आधार पर वेरिएबल्स जो है उनमें परिवर्तन क्या हुआ, जो माप हम कर रहे थे माध्यों की उनमें परिवर्तन क्या हुआ, उनको मापने के लिए हम निर्देशांकों का प्रयोग करते हैं। अब निर्देशांकों को हम समय के आधार पर जब ज्ञात करते हैं तो हम यहाँ पर वर्ष, माह, सप्ताह इस तरह के जो मापदंड होते हैं उनके आधार पर हम इसके कैलकुलेशन करते हैं। कई बार हम स्थान के आधार पर भी इसकी माप करते हैं, लेकिन मुख्यतः जो परिमाप होता है इनका वो समय ही होता है, समय के आधार पर ही हम ज़्यादा कैलकुलेशन करते हैं। एक निर्देशांक के बारे में अच्छे से समझने के लिए हम ये भी कह सकते हैं कि निर्देशांक से दो समय अवधि के मूल्य स्तर में होने वाले परिवर्तनों का ज्ञान होता है। निर्देशांक क्या है इसको और अच्छे से समझने के लिए आइए कुछ विद्वानों की परिभाषाओं को देखते हैं। क्रॉक्सटन एवं काउडेन के अनुसार निर्देशांक संबंधित चर मूल्यों के परिमाण में होने वाले अंतर को मापने की युक्तियां हैं। वेसेल एवं विलेट के अनुसार सूचकांक एक विशेष प्रकार का माध्य है जो समय या स्थान के आधार पर होने वाले सापेक्ष परिवर्तनों का माप है। स्पाइगल के अनुसार सूचकांक एक ऐसा सांख्यिकीय माप है जो समय, स्थान या अन्य विशेषता के आधार पर चर मूल्यों के समूह में होने वाले परिवर्तनों को प्रदर्शित करता है।
तो आपने देखा कि सभी विद्वान यही मानते हैं कि वास्तव में निर्देशांक एक माध्य है, या इसके बारे में इन्होंने कहा है कि एक विशेष प्रकार का माध्य है। विशेष प्रकार का इसलिए कहा है क्योंकि इसका जो, इसके जो आधार होते हैं वो अलग होते हैं, समय या स्थान के आधार पर इसकी माप करते हैं। और दूसरी इसमें जो महत्वपूर्ण बात सभी ने कही है वो ये कही है कि ये तुलनात्मक अध्ययन करता है, परिवर्तन का अध्ययन करता है, तो कुल मिलाकर निर्देशांक को एक माध्य ही माना गया है। अब अगर हम यहाँ पर निर्देशांकों की विशेषताएँ देखें, निर्देशांक के संबंध में हमने उसके अर्थ के बारे में जो जाना, हम परिभाषा, हम विशेषताओं के आधार पर उनको और अच्छे से समझ सकते हैं। कौन-कौन सी विशेषताएँ होती हैं निर्देशांक में? तो सबसे पहली विशेषता के रूप में हम देखते हैं कि इसको संख्या द्वारा व्यक्त किया जा सकता है। हमने देखा कि जब समय के आधार पर हम निर्देशांकों के कैलकुलेशन करते हैं तो हम 100 से वो 300 हो गया, ये सारी संख्याएँ हैं, तीन गुना बढ़ गया, ये संख्याएँ हैं। तो इस तरह के जब हम कैलकुलेशन करते हैं तो जो भी आंकड़े हमारे सामने होते हैं वो संख्या के रूप में होते हैं। तो एक ये इसकी सबसे बड़ी विशेषता है कि संख्यात्मक रूप में इनको हम अभिव्यक्त कर सकते हैं। दूसरा हम इसकी बात करें इसकी विशेषताओं की, हम तो देखते हैं कि प्रतिशतों का माध्य है। हमने निर्देशांक के बारे में जाना कि निर्देशांक एक, एक माध्य है, एक विशेष प्रकार का माध्य है, लेकिन इसकी एक विशेषता ये भी कही जा सकती है कि प्रतिशतों का माध्य है, क्योंकि आगे जब हम कैलकुलेशन करेंगे निर्देशांक की तो वहाँ हम देखेंगे कि कुल मान को यहाँ पर 100 मानकर फिर उसकी कैलकुलेशन हम करते हैं। तो क्योंकि 100 उसका आधार माना जाता है तो कहीं ना कहीं वो प्रतिशत परसेंटेज से ही रिलेटेड होता है, इसलिए हम ये मानते हैं कि निर्देशांक जो है वो प्रतिशत के रूप में माध्यों को अभिव्यक्त करता है। तीसरे इसकी विशेषताओं के बारे में हम देखें तो हम यहाँ पे देखते हैं कि तुलना का आधार है। जैसे हमने देखा कि थोक मूल्य की कीमतें जो थी वो पहले जो थी वो 100 थी और बाद में जो हो गई 300 हो गई, तो उनकी कीमतों में वृद्धि हुई। या फिर किसी वस्तु की मांग जो थी उसमें जो वृद्धि का प्रतिशत था वो गत वर्ष 10 प्रतिशत था और इस वर्ष 20 प्रतिशत हो गया। तो तुलना करना कि हम जो कैलकुलेशन कर रहे हैं निर्देशांकों के आधार पर हम जो परिणाम ज्ञात कर रहे हैं उसका और गत वर्ष का तुलना करके एक तुलनात्मक अध्ययन इसके आधार पर किया जा सकता है। वैसे इसकी एक विशेषता ये भी है कि सार्वभौमिक उपयोगिता है इसकी। व्यापार, व्यवसाय, उद्योग हर जगह, जैसे हमने देखा कि हम मीन मीडियन मोड का प्रयोग करते हैं औसतों की कैलकुलेशन के लिए, वैसे ही हम यहाँ पर माध्य, एक विशेष माध्य के रूप में निर्देशांक का प्रयोग भी सभी जगह पर किया जा सकता है। साथ ही हम ये भी देखते हैं कि औसत के रूप में इसको प्रयोग किया जाता है। बिल्कुल किया जाएगा, क्योंकि हमने देखा कि वो माध्य एक प्रकार का माध्य हम औसत के लिए ही कैलकुलेट करते हैं, तो जैसे हम मीन मीडियन मोड का यूज करते हैं बिल्कुल उसी तरह हम निर्देशांकों का प्रयोग भी कर सकते हैं। तो ये इसकी कुछ विशेषताएं हैं जिनके आधार पर हम ये कह सकते हैं कि निर्देशांक वास्तव में क्या है और इनमें कौन-कौन सी चीजें निहित होती हैं। अब हम इसके कुछ दोष और सीमाओं की बात करें तो हम देखते हैं कि इसका सबसे पहला दोष तो ये है कि पूर्ण शुद्धता की कमी होती है। अब क्योंकि जैसे हमने मीन मीडियम मीडियन मोड में देखा कि समग्र में से कुछ इकाइयों का चयन करके फिर हम मीन कैलकुलेट करते हैं। तो वहाँ पे भी हमने देखा था कि जब हम समग्र में से सिर्फ कुछ इकाइयों का चयन करके माध्य की कैलकुलेशन करते हैं तो वहाँ पर जो रिजल्ट हमको मिलते हैं हालांकि सही होते हैं लेकिन पूर्ण रूप से सही है, हंड्रेड परसेंट वो रिजल्ट जो है वो शुद्ध है, ये कह पाना मुश्किल होता है। तो कहीं ना कहीं ऐसी ही स्थिति निर्देशांकों के संबंध में भी बनती है, क्योंकि निर्देशांकों की जब हम कैलकुलेशन करते हैं तो भी हम समग्र में से एक छोटी इकाई का चयन करके करते हैं। तो सिर्फ एक छोटी इकाई के आधार पर जो हमको रिजल्ट मिले उसको हम समग्र पर आ, समग्र का आधार मान लें और पूर्ण रूप से शुद्ध है ऐसा कह पाना कहीं ना कहीं गलत होता है। दूसरी एक इसकी सीमा ये हो सकती है कि उद्देश्यों और रीतियों दोनों में अंतर होता है। आगे हम देखेंगे कि निर्देशांक के उद्देश्य क्या है, कौन-कौन सी रीतियां हैं। यहाँ पे हम ये भी देखेंगे अलग-अलग उद्देश्य के आधार पर जो रीतियां हैं वो बहुत सारी हैं। तो एक अलग-अलग उद्देश्यों पे अलग-अलग तरीके से मेथड से कैलकुलेशन करना कहीं ना कहीं थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है, तो इसको एक दोष के रूप में माना जा सकता है। तीसरा हम इसके एक दोष ये भी देख सकते हैं कि यहाँ पर जब हम अभी कैलकुलेशन करेंगे तो हम देखेंगे हमको आधार वर्ष का चयन करना पड़ता है। किस वर्ष को आधार लेकर हम दूसरे वर्ष की उससे तुलना करें, ये हमको देखना पड़ता है। तो कहीं वहाँ पे हमारा आधार वर्ष का चयन अगर गलत हो जाता है तो उसके आधार पर जो परिणाम हमको ज्ञात होते हैं वो पूरे के पूरे गलत हो जाते हैं। तो एक ये भी समस्या बनी रहती है। साथ ही एक दोष हमको यहाँ ये भी देखने मिलता है कि दीर्घकालीन जो अध्ययन हम करते हैं वहाँ पर ये निर्देशांक कहीं ना कहीं इनके जो परिणाम सामने आते हैं वो उनको हम पूर्ण रूप से सत्य है ऐसा नहीं कह सकते। किस्म में परिवर्तन की इसमें उपेक्षा की जाती है, ये भी इसका दोष है। यहाँ पर मात्रा के बारे में हम जो परिवर्तन है वो देखते हैं कि मात्राओं में क्या परिवर्तन हुआ, साथ ही मूल्य में परिवर्तन देखते हैं। हम, हम देखते हैं कि पहले क्या था और अभी क्या है, वेरिएशन कितना आया, परसेंटेज कितना है, ये हम सारी चीज़ें देखते हैं। लेकिन जिस वस्तु के मूल्य में परिवर्तन हुआ, जिस वस्तु की मात्रा में परिवर्तन हुआ, उसके किस्म के बारे में ये नहीं बताता है, तो उस, इसको हम एक दोष के रूप में देख सकते हैं। साथ ही हम देखते हैं कि जब जीवन निर्वाह निर्देशांकों का हम प्रयोग करते हैं, आगे के वीडियोस में हम देखेंगे कि किस तरह हम जीवन निर्वाह निर्देशांकों की कैलकुलेशन यहाँ पर करते हैं, तो वहाँ पर हमको जो रिजल्ट मिलते हैं वो सही है या सौ प्रतिशत शुद्ध है ऐसा कह पाना मुश्किल होता है, क्योंकि जाहिर सी बात है सब लोगों का, हर व्यक्ति का जो जीवन स्तर होता है वो अलग-अलग होता है, उनके अपने रहन सहन खान पान के कुछ अलग-अलग तरीके होते हैं, तो सभी को एक तराजू में तौल देना शायद कहीं ना कहीं गलत होगा, तो इसको भी हम एक दोष के रूप में यहाँ पर कह सकते हैं।
अब अगर हम देखें कि निर्देशांकों का वर्गीकरण किस प्रकार से किया गया है तो यहाँ हम देखते हैं कि निर्देशांकों को दो आधार पर हम बांटते हैं। पहला विभिन्न चरों के आधार पर और दूसरा भार के आधार पर। जब हम निर्देशांकों को चरों के आधार पर बांटते हैं तो यहाँ पे हम देखते हैं कि हम आ, उसके अंदर भी बहुत सारे वर्गीकरण है। जैसे सबसे पहले हम देखते हैं कीमत के निर्देशांक, कीमतों के निर्देशांक। अब कीमतों के निर्देशांक के अंदर भी बहुत सारे वितरण होते हैं। जैसे यहाँ पे हम देखते हैं कि थोक कीमतों के निर्देशांक हम ज्ञात करते हैं, फिर हम जीवन निर्वाह निर्देशांक ज्ञात करते हैं या जीवन निर्वाह निर्देशांक को ही हम उपभोक्ता कीमत निर्देशांक के रूप में भी दर्शाते हैं। उसके बाद हम यहाँ पे देखते हैं तीसरा जो इसका वर्गीकरण है भौतिक मात्रा के निर्देशांक के आधार पर। तो जब हम भौतिक मात्रा के आधार पर निर्देशांकों का वर्गीकरण करते हैं तो उसके अंदर भी अपने कुछ जो पॉइंट्स होते हैं वो आते हैं। जैसे पहले हम उपभोग निर्देशांक की कैलकुलेशन करते हैं, उसके बाद हम औद्योगिक उत्पादन निर्देशांक की कैलकुलेशन कर सकते हैं, हम यहाँ निर्यात निर्देशांक की कैलकुलेशन भी कर सकते हैं। तो ये इसके कुछ अंग है जो इसके अंदर शामिल है। तीसरा हम इसका जो आधार देखें वो कहलाता है व्यापारिक क्रिया का निर्देशांक। तो जब हम चरों के आधार पर निर्देशांकों के कैलकुलेशन की बात करते हैं तो इतने सारे भिन्न भिन्न बिंदुओं के आधार पर हम निर्देशांकों की कैलकुलेशन कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं कि थोक कीमतों के निर्देशांक क्या है। कीमतों के निर्देशांक के अंतर्गत जो थोक कीमतों के निर्देशांक होते हैं, सबसे पहले हम उस पर एक नजर डालें तो हम देखते हैं कि थोक कीमतों के जो निर्देशांक होते हैं उनमें किन-किन चीजों का अध्ययन किया जाता है। तो यहाँ हम देखते हैं कि थोक कीमतों के निर्देशांक के अंतर्गत कीमतों में होने वाले परिवर्तन का अध्ययन किया जाता है। जैसे कोई वस्तु जो गत वर्ष अगर हम जो वित्तीय खाता बनाते हैं, अगर हम कैलेंडर वर्ष से बना रहे हैं तो 1 दिसंबर से वो स्टार्ट होता है और 31 दिसंबर को बंद होता है। अगर हम फाइनेंशियल ईयर से बना रहे हैं तो वो 1 अप्रैल से स्टार्ट होगा और 31 मार्च को वो बंद होगा। तो वर्ष के अंत में जब हम एक आंकड़ों पर एक नज़र डालते हैं, हम देखते हैं कि किस कीमत पे वस्तु का विक्रय हुआ, क्या लाभ हुआ, क्या हानि हुई, इस तरह से कैलकुलेशन करते हैं, बैलेंस शीट बंद करते हैं। तो वहां पर मान लीजिए अगर हम कीमतों पर नजर डालते हैं कि कहां तक बढ़कर गई वस्तु की कीमतें, तो वहां पर जो कीमतें थी और आगामी वर्ष की जो कीमतें होंगी उनका हम एक तुलनात्मक अध्ययन या परसेंटेज के बेस पे जो वेरिएशन होता है उसका अध्ययन हम यहाँ पर थोक कीमतों के निर्देशांक के आधार पर ही करते हैं। दूसरा हम यहाँ पे देखते हैं कि जो निर्देशांक जो निर्धारित किए जाते हैं यहाँ पर, क्योंकि हमने कीमतों के लिए निर्धारित किया है, तो वो जो निर्देशांक होते हैं वो सामान्य कीमत निर्देशांक कहलाते हैं।
यहाँ एक बात और देखने को मिलती है कि इसका जो उद्देश्य होता है, वास्तव में ये क्रय शक्ति, मुद्रा की जो क्रय शक्ति है उसको नापना अभी इसका एक उद्देश्य हो सकता है। तो मुद्रा की क्रय शक्ति आज जितनी है, जरूरी नहीं कि वो दो साल बाद ही भी उतनी रहे। इसी को हम कहते हैं कि महंगाई बढ़ गई। आज हम जिस सामान को सौ रुपये में खरीद पा रहे हैं, जरूरी नहीं कि उतना ही सामान, उतनी ही वस्तु हम दो साल बाद भी सौ रुपये में खरीद पाए। तो मुद्रा की जो क्रय शक्ति है वो समय के साथ धीरे धीरे कम होती चली जाती है। तो कितनी कम हुई, कितनी बढ़ी, इसकी कैलकुलेशन भी हम कीमत निर्देशांकों के अंतर्गत ही करते हैं। अब जो दूसरा इसका मेथड है जीवन निर्वाह निर्देशांक। जीवन निर्वाह निर्देशांक जो है वो मुख्य रूप से जीवन स्तर को आंकना, ये हम कह सकते हैं कि अगर हम पूरे देश के परिप्रेक्ष्य में इसकी बात करते हैं तो लोगों की आर्थिक स्थिति क्या है, इसकी वैल्यूएशन करना, इसको कैलकुलेट करना जीवन निर्वाह निर्देशांकों के अंतर्गत आता है। तो जैसे कि हमने देखा कि जो आय का स्तर होता है, रहन सहन होता है, रहने का जो ढंग होता है, खान पान का जो तरीका होता है, वो सभी अलग अलग क्षेत्रों के व्यक्तियों का जो होता है वो अलग अलग होता है। लेकिन फिर भी एक औसत जैसे हम कैलकुलेट करते हैं तो औसत के आधार पर हम कह सकते हैं कि जीवन निर्वाह निर्देशांकों के आधार पर हम इसका एक आकलन कर सकते हैं कि परिवर्तन क्या आया, समय के साथ साथ उसमें कितने प्रतिशत का परिवर्तन आया, पॉजिटिव जो चेंज हुआ वो आया या निगेटिव आया, इसकी कैलकुलेशन हम निर्देशांकों के अंतर्गत कर सकते हैं। तीसरी हम यहाँ पर बात करते हैं भौतिक मात्राओं के कीमत निर्देशांक की। तो भौतिक मात्राओं के कीमत निर्देशांक के अंतर्गत हम जो वस्तु का उपभोग है और उत्पादन है उनका, उनमें क्या परिवर्तन हुआ इसका अध्ययन करते हैं। जैसे किसी वस्तु का उपभोग इस वर्ष कितना हुआ, अगले वर्ष कितना हुआ, और इसके आधार पर अनुमान लगा ले कि आने वाले वर्षों में उसका उपभोग क्या होगा, बढ़ेगा या घटेगा। तो इसके लिए हम निर्देशांकों का उपयोग करते हैं, क्योंकि भविष्य में जो उत्पादन की योजनाएं एक उद्योगपति को बनानी होती है, उत्पादक को बनानी होती है, वो इन निर्देशांकों के आधार पर एक आंकड़ों का अनुमान लगा लेता है कि अब भविष्य में उसको उत्पादन को किस स्तर तक ले जाना है, बढ़ाना है, घटाना है या रोक देना है। तो इन सब के लिए निर्देशांकों का प्रयोग यहाँ पर किया जाता है। बच्चों आइए अब देखते हैं कि जब हम निर्देशांक की कैलकुलेशन करते हैं तो कौन-कौन सी परेशानियां हमारे सामने आती हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे देखते हैं कि आधार वर्ष का जब हम चयन करते हैं तो एक ये कठिनाई हमारे सामने आती है। व्यवहारिक जीवन में जब दो पहलुओं पर समय के आधार पर जब तुलना की जाती है, चाहे वो कीमत, थोक कीमत की हो, मूल्य की हो, मांग पूर्ति की हो, तो वहाँ पर आधार को निश्चित कर पाना एक कठिन काम हो जाता है। ये देखना मुश्किल हो जाता है कि किसके आधार पर हम चरों में होने वाले परिवर्तनों की कैलकुलेशन करें। तो एक ये कठिनाई यहाँ पर आती है कि आधार वर्ष का चयन करना थोड़ा सा मुश्किल लगता है।
दूसरी बात हम यहाँ पर देखते हैं कि प्रतिनिधि वस्तु के चुनाव में कठिनाई आती है। एक तो आधार वर्ष का हम चयन करते हैं और उसके बाद हम प्रतिनिधि वस्तुओं को उस पर अप्लाई करके उसके आधार पर हम परिवर्तनों को ज्ञात करते हैं। हम वेरिएशन देखते हैं कि क्या परिवर्तन आया, कितना प्रतिशत परिवर्तन आया। तो जिस तरह आधार मूल्य जो है, आधार वर्ष जो है, उसके चयन की कठिनाई आती है, वैसे ही अब उन आधारों का प्रतिनिधि मूल्य क्या हो या प्रतिनिधि वर्ष क्या हो, इसका चयन करना भी कहीं ना कहीं समस्या उत्पन्न करती है। वैसे ही हम देखते हैं कि वस्तु के कीमत के संकलन में कठिनाइयाँ आती हैं। हमने देखा कि जो समग्र के आधार पर हम कुछ जो आंकड़े होते हैं उनका चुनाव करके फिर हम निर्देशांकों के कैलकुलेशन अगर करते हैं और कीमत निर्देशांक की अगर हम बात कर रहे हैं तो किन कीमतों का चयन किया जाए, कैसे कीमतों को संकलित किया जाए, ये भी एक समस्या आती है। वैसे ही हम देखते हैं कि वस्तुओं के भार में कठिनाई। अभी हम आगे जब इसकी रीतियों को पढ़ेंगे तो हम देखेंगे कि भार आधारित जब निर्देशांक की हम कैलकुलेशन करते हैं और उनकी विशेषताओं, उनके महत्व के आधार पर उनको भार या वेटेज प्रदान किया जाता है, तो कैसे हम समझे, कैसे इसकी कैलकुलेशन करें कि कितनी महत्वपूर्ण है, कितना उसको भार दिया जाए, ये एक समस्या उत्पन्न होती है। वैसे ही हम यहाँ पे देखते हैं कि औसत निकालने में कठिनाई, एक विशेष औसत या विशेष माध्य का हमने इसको नाम दे दिया है, लेकिन किस तरह से हम देखते हैं कि माध्य के आधार पर हम निर्देशांकों की कैलकुलेशन करेंगे तो किस तरह से माध्य के आधार पर करें या कल्पित माध्य के आधार पर करें, ये भी एक समस्या बनी रहती है। तो यहाँ पर हम बात कर रहे थे कठिनाइयों की। ये कठिनाइयाँ वहाँ पे आती हैं जब निर्देशांकों की हम रचना अलग-अलग विधियों से करते हैं। तो किन किन विधियों को हम यहाँ पर किन किन विधियों का चयन करेंगे, किन किन विधियों के आधार पर हम निर्देशांकों की गणना यहाँ करेंगे। हालाँकि निर्देशांकों के कैलकुलेशन की बहुत सारी विधियाँ होती हैं, लेकिन यहाँ पर हम मुख्य रूप से दो विधि देखेंगे, साधारण निर्देशांक और भारशील निर्देशांक। तो जब हम साधारण निर्देशांक की बात करेंगे तो इसके अंदर हम जिस रीति का प्रयोग करेंगे वो पहला होगा यहाँ पर सरल समूह रीति और दूसरी होगी मूल्यानुपात माध्य रीति। तो दो रीतियों का यहाँ पर हम चयन करेंगे और दूसरी जो इसकी विधि है वो है भारशील निर्देशांक। तो भारशील निर्देशांक जब हम कैलकुलेट करेंगे तो इसके अंतर्गत हम मूल्यानुपात माध्य रीति का प्रयोग करेंगे। तो सबसे पहले हम पहली रीति यानी कि सरल समूह रीति का प्रयोग यहाँ पर करते हैं। आइए देखते हैं हम किन किन फॉर्मूले का प्रयोग यहाँ पर करेंगे। तो जब हम सरल समूह रीति से कैलकुलेशन करेंगे तो यहाँ पर हम जिस फॉर्मूले का प्रयोग करेंगे वो होगा P zero one is equal to summation P one upon summation P zero into hundred.
क्योंकि हमने देखा कि 100 को आधार मानकर हम कैलकुलेशन करते हैं निर्देशांक की, इसलिए हमने विशेषताओं में भी देखा था कि इसको हम प्रतिशत के आधार पर कैलकुलेट किया गया माध्य भी कहते हैं। तो यहाँ पर जो P01 होगा वो प्रचलित वर्ष का निर्देशांक होगा। फिर उसके बाद जो समेशन P1 होगा वो प्रचलित वर्ष के लिए मूल्यों का योग होगा और जो समेशन P0 होगा वो आधार वर्ष के लिए मूल्यों का योग कहलाएगा। और इसके आधार पर जब हम प्रश्न बनाएँगे तो आइए देखते हैं हम किस तरह से कैलकुलेशन करेंगे। साधारण निर्देशांक के अंतर्गत सरल समूह रीति से प्रश्न, जिसके अंतर्गत दिया गया है कि क, ख, ग और अंगा प्रकार की वस्तुएँ हैं जिनका मूल्य 1989 में और 1990 में क्या था। क वस्तु का मूल्य 1989 में 50 और 90 में 70 था। ख वस्तु का मूल्य 1989 में 40 रुपीस और 90 में 60 रुपीस था। ग वस्तु का मूल्य 1989 में 80 रुपीस और 1990 में 90 रुपीस था। घ वस्तु का मूल्य 1989 में 110 और 1990 में 120 था। इसी प्रकार अंगा वस्तु का मूल्य 1989 में 20 और 1990 में 20 रुपीस था। यहाँ जब हम सरल समूह रीति द्वारा कीमत निर्देशांक की गणना करेंगे तो हम एक तीन कॉलम वाला टेबल बनाएँगे, जिसके पहले कॉलम में हम वस्तु को अंकित करेंगे, यानी कि क, ख, ग, घ और अंगा, ये वस्तुओं के प्रकार हैं। दूसरे कॉलम में हम 1989 का मूल्य अंकित करेंगे, जिसे हम P0 से प्रदर्शित करेंगे। तो हम 1989 की वैल्यू मूल्य जो है यहाँ पर लिख लेंगे 50, 40, 80, 110 एंड 20। समेशन P0 के लिए हम यहाँ पर टोटल करेंगे और ये हमारा समेशन P0 equal to three हो जाएगा। थर्ड कॉलम में हम 1990 का मूल्य यहाँ पर लिखेंगे, जिसे हम P1 से प्रदर्शित करेंगे। तो ये जो मूल्य है P1 का वो हो जाएगा 70, 60, 90, 120 और 20। और क्योंकि हमें फॉर्मूले के लिए समेशन P1 चाहिए तो हम यहाँ पर इसका योग निकाल लेंगे, summation P1 equal to three हो जाएगा। अब क्योंकि हमें वर्ष 1990 के लिए कीमत निर्देशांक ज्ञात करना है तो हम वर्ष 1990 के लिए कीमत निर्देशांक जब ज्ञात करेंगे तो हमारा फॉर्मूला होगा summation P1 upon summation P0 into hundred. तो क्योंकि यहाँ पर टेबल के आधार पर हमने समेशन P1 और P0 दोनों ज्ञात कर लिया है, अब हम इसे फॉर्मूले में रख देंगे, यानी कि वर्ष 1990 के लिए कीमत निर्देशांक जो, जो है वो हो जाएगा 360 अपॉन 300 इंटू हंड्रेड। तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा 120।
इसके आधार पर हम कह सकते हैं कि 1999 की तुलना में 1990 में वस्तुओं की जो कीमतें थी, उन कीमतों में शुद्ध बीस रुपए, यानी जैसे हम देख रहे हैं कि पहले जो 100 था और वो बढ़कर अब 120 हो गया तो बीस प्रतिशत की यहाँ पर वृद्धि हुई है।
तो आपने देखा कि जब हम सरल समूह रीति से निर्देशांकों की गणना करते हैं तो किन किन विधियों का किस तरह हम प्रयोग करते हैं। वैसे तो काफ़ी सरल रीति भी है, लेकिन इसके अपने कुछ गुण दोष हैं। आइए देखते हैं कि इन रीतियों में कौन-कौन से गुण दोष हैं।
सरल समूहीकरण विधि के गुण दोष। इसका सबसे पहला और सबसे प्रमुख गुण ये है कि ये विधि सबसे सरल है और समझने में आसान है। इसका दोष ये है कि इस विधि में भार का प्रयोग नहीं किया जाता, यानी कि प्रत्येक वस्तु को समान महत्व दिया जाता है। दूसरा इसका दोष ये है कि यदि वस्तु की कीमतें प्रति इकाई भिन्न भिन्न हो तो परिणाम उचित प्रतीत नहीं होते। और तीसरा इसका दोष ये है कि यह वस्तु की उच्च या निम्न कीमतों से प्रभावित होती है।
तो आइए अब देखते हैं कि दूसरी इसकी जो रीति है मूल्यानुपात माध्य रीति, उसकी कैलकुलेशन कैसे की जाती है। मूल्यानुपात माध्य रीति की जब हम कैलकुलेशन करते हैं तो हम आधार वर्ष को 100 मान लेते हैं और उसके आधार पर फिर हम जो प्रत्येक चालू वर्ष होते हैं उनके कीमतों का उन आधार वर्ष के आधार के आधार पर हम मूल्यानुपात कैलकुलेट करते जाते हैं। और ऐसा करने के लिए हम जिस फॉर्मूले का प्रयोग करते हैं वो होगा P zero one is equal to bracket में हम यहाँ पर लिखेंगे summation P one upon summation P zero into hundred और होल अपॉन हंड्रेड। यहाँ पर हम P zero one is equal to चालू वर्ष की कीमतों का निर्देशांक देखेंगे, उसके बाद P zero equal to आधार वर्ष की कीमत होगी और P1 यहाँ पर जो है वो चालू वर्ष की कीमत होगी और N वस्तुओं की संख्या होगी। आइए इस सूत्र पर आधारित कुछ कुछ प्रश्न देखते हैं।
सरल निर्देशांकों के अंतर्गत सब मूल्यानुपात माध्य रीति से जब हम निर्देशांक के कैलकुलेशन करेंगे तो उसके लिए हम यहाँ पर देखते हैं कि दिए गए प्रश्न में 1988 को आधार मानकर 1989 के लिए मूल्यानुपात हमें ज्ञात करना है सरल माध्य रीति से। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि एक वस्तुएँ दी गई हैं और 1988 का कीम, की कीमत दी गई है और 1990 की कीमत दी गई है प्रश्न में। इस प्रश्न के आधार पर हम जिस कॉलम का निर्माण करेंगे वो एक टेबल होगा जिसमें चार कॉलम होंगे, जिसके पहले कॉलम में हम वस्तुओं को अंकित करेंगे और दूसरे कॉलम को हम, दूसरे कॉलम में हम कीमत को लिखेंगे जिसे दो भागों में बांटेंगे हम। पहले भाग में हम 1988 की कीमत लिखेंगे जिसे हम P0 से प्रदर्शित करेंगे और उसके बाद वाले कॉलम में हम 1989 की कीमत लिखेंगे जिसे हम P1 से प्रदर्शित करेंगे। और लास्ट जो हमारा कॉलम होगा वो मूल्यानुपात यानी कि प्राइस रिलेटिव का कॉलम होगा। तो सबसे पहले कॉलम में हम यहाँ पर वस्तुओं को अंकित कर लेते हैं।
ए, बी, सी, डी और ई। और यहाँ पर जो वस्तुओं की संख्या है वो पाँच है तो हम यहाँ कह सकते हैं कि n इक्वल टू फाइव है। उसके बाद हम 19 1988 यानी P0 1988 की कीमतों को यहाँ अंकित कर लेंगे प्रश्न के अकॉर्डिंग। तो ये हो जाएगा 12, 25, 10, 5 और 6। अब उसके बाद वाले कॉलम में यानी 1989 यानी P1 की कीमत हम अंकित कर लेंगे 15, 20, 12, 10 और 15। अब क्योंकि हमको इनका मूल्यानुपात निकालना है और हमने देखा कि जब हम मूल्यानुपात निकालते हैं तो वहाँ पर हम फॉर्मूला लगाते हैं P one upon P zero into hundred. तो यहाँ पर हर स्टेप के लिए यानी हर वस्तु के लिए हम इसी फॉर्मूले का प्रयोग करेंगे। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि वस्तु ए के लिए जो P1 है वो 15 है, P0 जो है वो 12 है। तो यहाँ हम मूल्यानुपात निकालने के लिए 15 upon twelve into zero equal to one hundred twenty five ये ज्ञात कर लेंगे। वस्तु B के लिए हम फिर से वही फॉर्मूला लगाएँगे P1 one upon P zero into hundred यानी कि P1 जो है वो 20 है, P0 जो है वो 25 है। तो ये हो जाएगा 20 upon twenty five into hundred is equal to eighty। वस्तु C के लिए हम फिर से इसी फॉर्मूले का प्रयोग करेंगे। P1 यहाँ पे 12 है और P P0 जो है वो 10 है, तो 12 upon ten into hundred is equal to one hundred twenty. उसके बाद D वस्तु के लिए भी हम वही फॉर्मूला यूज करेंगे, P1 upon P zero into hundred यानी 10 अपॉन फाइव इंटू हंड्रेड। और वस्तु E के लिए भी हम यही फॉर्मूला यूज करेंगे, तो 15 upon six into hundred is equal to two hundred fifty ये हमको ज्ञात हो जाएगा। अब क्योंकि हमको इसका समेशन चाहिए मूल्यानुपात का, तो हम इसका समेशन यानी ये जो हमने फाइंड आउट किया है इस पूरे का हम टोटल निकाल लेंगे जो कि 775 होगा। अब यहाँ पर हम फॉर्मूला लगाएँगे और फॉर्मूला होगा P zero one equal to summation bracket में P one upon P zero into hundred whole upon N. तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि हमने कैलकुलेट करके निकाल लिया है मूल्यानुपात का जो योग है वो है 775 और अपॉन एन है 5, तो इसका आंसर हो जाएगा P zero one is equal to one fifty five.